प्रदेश में लोकसभा चुनाव को लेकर बरढ़ रही हल चल के बीच महिलाओ ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी कुछ महिलाओ ने जहाँ जराम सरकार से संतुष्टे जताई है तो कई महिलाओ ने जराम सरकार की काम का पर सवाल उठाया है और क्या कुछ कहा महिलाओं ने उनसे खास बाचीत की हमारे समारता मनोस दिमान ने आईए सुनते है मंडी संसीक शेतर के दोरे पर खबर अभी तक की टीम पहुंच चुकी है इससे पहले हमने आपको कुछ युवाओं को दिखाया, युवाओं से बात करवाई है युवाओं ने भी अपना जो दर्द है, कही न कहीं वो उनके मन से जलका है, उन्होंने बात की है अब हमारे साथ कुछ महिलाओं जुडने जा रही है, जिन से हम बात करेंगे और जानेंगे कि किस तरह की सरकार वो चाहती है, किस तरह का सांसद वो चाहती है क्योंकि जहां भी बात की जा रही है, मोदी लहर ही काम कर रही है, हर जगा मोदी का नाम सामने आ रहा है, राहूल गांदी को कहीं पीछे छोड़ने की बात की जा रही है, अब महिलाओं से जानते हैं कि यह किस के फेवर में है और कैसा यह सांसद चाहते हैं, तो किस तरह गए हैं कैसा कैसा सांसर में चाहिए इमानदार सरकार बस इमानदार और सच्चे जी जो गरीबों का उदार करें और जो हमारे हम सब लोगों सभी की मतलब जनता की सभी की सुने वे तो ये महिलाएं कह रही हैं कुछ ने कहा कि उनकी सड़के खराब हैं कुछ में नराजगी है तो कुछ में खुशी भी है तो कहीं न कहीं लगता है कि कुल मिला के दोनों पक्सों में बराबरी का मुकाबला यहां पर देखने को मिल सकता है महिलाओं की माने तो ये दोनों तरफ ही बोड करने वाली है क्योंकि एक तरफ सांसर रामसरूप शर्मा की बात की जा रही है तो वहीं कॉंग्रेस पत्याशी की भी बात की जा रही है अब देखना ये होगा कि महिलाएं अपना मत किसे देती है और किसे अपना सांसर चुनती है कैमरमन आतिश चोहान के साथ मनोज दिमान खबर अभी तक मंडी